हाई फ्रेंड्स नेवी डॉक्स विट सुमीत मैं आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे आएनेस ब्रह्मपुत्रा के बारे में आएनेस ब्रह्मपुत्रा ये एक भारतिय नौसिना में कारियरत लड़ा को जाज है जिसे 14 एपरिल 2000 को भारतिय नौसिना में दाखल किया गया तब से यह पच्छिमी नौका समुदाई की स्रेश्टे लड़ा को जाजू में से एक है उनर रचित की गई जाजो को वही नाम तता पुराना नाम देना भारतिय नौसिना की परंपरा है पहली ब्रह्मपुत्रा 28 मार्च 1998 में इंडियन नेवी में दाखल हुई थी और उसे 30 जून 1976 को इंडियन नेवी से सिवा मुक्त कर दिया गया था तक तक पहली ब्रह्मपुत्रा ने उतकुरुष्ट कामगिरी निबाती हुए इंडियन नेवी की अच्छी तरह से सिवा की 125 मिटर लंबी और 14.5 मिटर बीम वाले इस पोद की विस्तापना शमता 5300 तन है और यह पोद 27 नाट से अधिक गति के गमन करने में सक्षम है इस पोद के क्रू में 40 अपसर तता 339 से नेख है और यह मेडियम रेंज, क्लोज रेंज और एंटी एरक्राफ गन्स, सर्फेस टो सर्फेस और सर्फेस टो एयर मिसाइलो और टॉर्पीडो लांचर से लेस है पोद में समुद्री युद्ध के सभी पावलों से जुड़े अनेक प्रकार के सेंसर लगे हुए है और यह पोद सिकिंग और चेतक हिलिकेप्टोरों का संचालन करने में समर्थ है इसके कारण यह पोद 30 और अप 30 अगस्त समुद्री संचारलाई नोकी निगरानिंग, समुद्री कुटनिती, काउंटर टेर्रिजम और इंटी पायरेसी ओप्रेशन सहीत अनेक प्रकार की भुमिकाय निभाने में सक्षम है ब्रह्मपुद्र का नाम भारत के उत्तर पुर्विशत्र में भने वाली प्रसिद्ध नदी के उपर रखा गया है क्रेस्ट में भुरी प्रुष्ट भुमी पर सफेद और निली समुद्री लहरों के उपर भारत के उत्तर पुर्विशत्र में ब्रह्मपुत्र घाटे में रहने वाला सिंग वाला सलिटी रंग का गेंडा दिखाया गया है गेंडा उक्साय जाने पर अपनी उगरता के लिए जाना जाता है पुट का रनवंकार है दुष्मन को खत्रा जब आये ब्रह्मपुत्र जिसका मतलब है जब ब्रह्मपुत्र आता है तो दुष्मन को गंबिर खत्रा होता है जो कि इस पुट की अदब्य भावना है तो दोस्तो यह थी आयनेत ब्रह्मा पुत्र के बारे में कुछ जानकारी अगर आपको वीडियो पसंद आये होगी तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूले और हमारे चैनेल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद